दोस्तों, आज बात करते हैं adenium के बारे में कि बारिश के बाद जब धूप निकलती है तो adenium में क्या-क्या प्रॉब्लम आते हैं। तो हेलो फ्रेंड्स, मैं रश्मि स्वागत करती हूँ आप सबका Nirmay's garden में। तो सबसे पहले तो जो भी हम हमारे पास adenium होते हैं उसमें मेन प्रॉब्लम ये आता है कि उसकी पत्तियाँ हैं वो अचानक पीली होके झड़ जाती है। क्या आपकी भी पीली होके झड़ गई है? तो ये कॉमन प्रॉब्लम है। बारिश के बाद तुरंत ही ये पत्तियाँ एकदम से अचानक से पीली होके झड़ जाती है। एक दिन पहले जो पत्तियाँ सही सलामत लश ग्रीन थी वो अचानक से क्यों पीली हो गई, तो इसका कारण भी मैं आपको बता बताऊँगी। लेकिन पहले जो भी पीली हुई पत्ती है उसे आप जरा सा भी टच करोगे तो वो अपने आप ही झड़ जाएगी। और जो भी हमारे गमलों में ये पीली पत्तियाँ और ये सब पड़े हुए हैं तो उसे हमें हटा देना चाहिए। हटा के हमारा गमला उसमें साफ कर देना चाहिए, क्योंकि अगर वो पत्तियाँ उसमें पड़ी रहेगी तो उसमें फंगस लगेगी और वो फंगस हमारे प्लांट को भी खराब कर सकती है। इसलिए जो भी खराब पत्तियाँ हैं, खरपतवार है, वो हमें सारा निकाल लेना चाहिए। लेकिन पत्तियाँ अचानक पीली होकर क्यों गिर गई, तो इसका कारण है कि टेम्परेचर में सडन चेंज होना। जैसे अब तक बारिश हो रही थी, जब तक बारिश हो रही थी तब तक तो टेम्परेचर बहुत अच्छा था, ठंडा था, धूप नहीं निकल रही थी। लेकिन बारिश के बाद जैसे ही धूप निकलती है तो वो धूप जो होती है वो बहुत ही चुभने वाली धूप होती है। इसकी वजह से पौधा है वो स्ट्रेस में चला जाता है और वो अपनी पत्तियाँ पीली करके झाड़ देता है। इसी तरह की प्रॉब्लम जब सर्दियाँ स्टार्ट होती है तब भी होती है, जब धूप कम हो जाती है तो उस वक्त भी ये अपनी पत्तियाँ पीली करके झाड़ देता है। तो जब सडन चेंज आता है टेम्परेचर में तब ये प्रॉब्लम आती है, तो इसमें कोई डरने वाली बात नहीं है। लेकिन जो नए गार्डनर होते हैं, जो पहली बार adenium लाते हैं, तो जब इस तरह से इसकी पत्तियाँ पीली होके गिर जाती है तो वो लोग घबरा जाते हैं कि ऐसा अचानक से क्यों हो गया, मेरे प्लांट में क्या हो गया। अभी रेनी सीजन है तो इसे पानी खूब मिल रहा है, तो इसकी वजह से उसने अपनी वेजिटेटिव ग्रोथ यानी कि पत्तों की ग्रोथ बहुत ज़्यादा बढ़ा ली। अब अचानक से उसे बारिश बंद हो गई और बारिश बंद होने के बाद मैं भी इसमें पानी नहीं दे रही हूँ, तो पानी हम नहीं देंगे तो ये थोड़ा सा ड्राई कंडीशन में आएगा और उसे लगेगा कि अब पानी ख़त्म होने वाला है, तो ये अपनी सारी पत्तियाँ झाड़ देगा। क्योंकि ये डेजर्ट रोज़ है तो इससे अपना पानी स्टोर करके रखना होता है, तो वो अपना पानी स्टेम और जो उसकी कॉडेक्स है उसमें वो स्टोर करके रखता है। इसकी वजह से अगर उसमें ज़्यादा पत्ते होंगे तो उसे पानी भी ज़्यादा पहुंचाना पड़ेगा खाना बनाने के लिए, इसलिए वो अपनी सारी पत्तियां झाड़ देता है। और जब पत्तियां कम होगी तो उसे आ, खाना भी कम बनाना पड़ेगा, तो वो अपनी सारी एनर्जी जो है वो अब कलियां बनाने में लगा देगा और इसमें ज़्यादा फूल खिलेंगे। तो अगर आपके adenium के भी पत्ते पीले होके गिर रहे हैं तो कोई चिंता की बात नहीं है, वो अपने आप आ, पौधा है वो स्वस्थ ही है और वो धीरे धीरे नई नई उसमें ऊपर की जो कूपलें होती है वो तो रहती है, तो वो नए से नए सिरे से ग्रोथ स्टार्ट कर लेगा। फिर बारिश के बाद जब धूप निकलती है तो इसमें fungal infection होने का खतरा भी बढ़ जाता है। जैसे जब बारिश की वजह से पत्तियाँ गीली हुई होती है, उसके ऊपर पत्तियाँ गिर गई होती है, तो वो वहीं पे चिपक जाती है धूप के कारण, तो वहाँ पे fungal infection होने का डर रहता है। तो हमें ये चेक करके सारी पत्तियाँ जो चिपकी हुई है पत्तों के ऊपर उसे हटा दे देना चाहिए। उसके बाद adenium के जो कॉडेक्स होते हैं उसे प्रेस करके हमें चेक करते रहना चाहिए कि कोई सॉफ्ट तो नहीं हो रहा है। मैंने कल ही सारे चेक किए थे, मुझे ये थोड़ा सा सॉफ्ट लगा था तो मुझे लगा कि वो थोड़ा सा डिहाइड्रेट हुआ है धूप की वजह से, लेकिन आज ऊपर तक ये सॉफ्ट लग रहा है। तो आप देख सकते हो प्लांट कितना अभी भी आपको हेल्दी ही लग रहा है, लेकिन मुझे लगता है कि इसमें fungal infection हुआ है और मेरा प्लांट खराब हो गया है। देखिए आप देख सकते हो कि उसमें क्लियर मार्क दिख रहा है कि यहाँ तक ये काला हो चुका है और ऊपर की जो स्टेम है वो अच्छी है। यहाँ तक ये काला होके, मतलब यहाँ तक मेरा जो adenium है वो खराब हो चुका है, तो मेरा पूरा कॉडेक्स खराब हो चुका है। अब देखिए पूरा सॉफ्ट हो गया है, इसलिए मुझे, मैं आपको चलिए मैं निकाल के दिखाती हूँ। देखिए जो मिट्टी है वो भी अभी तक गीली है, दो दिन से बारिश नहीं हुई है फिर भी गीली है। तो आप ये गलती कभी मत करना कि अगर आपको थोड़ा सा भी आपका adenium का कॉडेक्स सॉफ्ट लग रहा है तो तुरंत ही आप उसे निकाल के देख लीजिए। अगर सॉफ्ट, ज़्यादा सॉफ्ट है तो उसमें fungal infection होगा ही। मैंने लापरवाही की तो मेरा ये adenium खराब हो गया, क्योंकि मुझे लगा था कि धूप हो रही है तो धूप की वजह से ये थोड़ा सा श्रिंक हो गया है, उसकी वजह से कॉडेक्स है वो थोड़ा सा मुझे सॉफ्ट लग रहा है, लेकिन उसमें fungal infection लगा हुआ था। देखिए आप देख सकते हो ऊपर तक ये पूरा ही खराब हो चुका है, सिर्फ छोटी सी डंडी है जो ऊपर की वही अच्छी हुई, अच्छी रह गई है। तो इसे एज अ कटिंग लगा सकते हैं, तो मैं उसे कटिंग लगा लूँगी उसकी। बाकी ये मेरा पूरा प्लांट खराब हो गया है। तो बारिश के दिनों में तो हमें हमारे adenium को रोज़ चेक करना पड़ता है। अगर किसी प्लांट में कुछ भी थोड़ा सा भी डाउट रहता है तो उसे हमें चेक कर लेना चाहिए, निकाल के चेक कर सकते हो आप, उसमें कोई दिक्कत नहीं आती है। बाकी पीली पड़ी हुई पत्तियों से घबराने की ज़रूरत नहीं है, वो उसका रूटीन प्रोसेस है, उसमें से नई पत्तियां फिर से निकल आएगी। तो बस आज की वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक कमेंट शेयर कीजिएगा और चैनल पर पहली बार आया है तो सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा।